Hello students, welcome to new ORMS classes. आज हम करेंगे exercise 3.2 of calculus. 3.1 IHOP complete हो गई आप सबके. 3.2 से से पहले हम करते हैं कुछ डेफिनिशन्स. Like as infinite series. Infinite series क्या होते है? ठीक है? Infinite series, series का मतलब क्या होता है? Series से आप क्या समझते है? What is a series? Number of terms को arrange करें in definite order. Indefinite law. उसको हम series कहते हैं. और उन terms के बीच में आप plus भी apply कर सकते हैं, minus भी apply कर सकते हैं. For example, अगर मैं यहाँ पे लेती हूँ, 2 plus 4 plus 6 plus 8 plus 10. ठीक है? यह आपके बाद series है. यहाँ पे हमने क्या किया? सारी terms को plus से join किया है? प्लस से दाने कि सबके बीच में प्लस apply किया है. और क्या ला apply हो रहे हैं हाँ पे? कि मैं 2 में 2 add करूंगी तब 4 आएगा. 4 में 2 add करूंगी तब next time आएगी. 6 में 2 add करेंगे 8 आएगा. 8 में 2 add करेंगे 10 आएगा. तो इस तरह से definite law होना चाहिए. और plus की formula प्लस या माइनस. यहां पे आपके पास कोई भी sign हो सकता है. प्लस या माइनस. तो वो आपके पास यह बनती है, series. अब series दो टैप की होती है. एक होती है, finite. जैसे कि अगर मैंने यह इसी की बात करती हूं है, तो यह आपके पास finite series है. इस नमबर ओफ टाम्स आर, finite. इन्फिनाइट सीरीज देज अगर यहां पे ले हम, 1, plus 3, plus 5, plus 7, plus 9, plus 11, plus up to 7. हमने डैस डैस लागा के छोड़ दिया. इस इस दे इन्फिनाइट सीरीज, ओके? सीक्वेंस किसको बोलते हो? इन्फिनाइट सीरीज, और अगर इन्फिनाइट सीक्वेंस को में लिखते हूं, 1, 3, 5, 7, 9, up to 7. और सीरीज में हम क्या करते हैं? इसको में लिखेंगे, इन्फिनाइट सीरीज. ओके? और सीरीज क्या हो जाएगा? अगर हम टम्स को लिख देंगे, प्लक्स या माइनस की फॉर्म में. समझे? अब S-N क्या होता है? S-N, sum of n टम्स. ओके? अगर माल लिजिए कि A1, A2, A3, up to 7, is an infinite, this is a sequence. because, यहाँ पर जो हमने terms के बीच में कॉमा अपलाई किया है. अगर मैं इन्ही को add कर लेते हूँ, A1, A2, A3, up to 7, इसको हम बोलेंगे series. ठीके? अब S-N के अगर हम बात करें, तो S-N होता है, sum of first-end terms, यानि कि A1, plus A2, plus A3, यह आप plus 2 में, sequence series में पढ़ भी चुके होंगे, S-N, ओके? sum of, इसको हम बोलते हैं, sum of partial terms. partial means, infinite तक अगर आपके पास series यह sequence है, उसको आपको end terms का sum करना है, इसे partial sum. अब हमें जो करना है, आज infinite series में पास होगा है, Taylor infinite series. Taylor के expansion क्या होती है? f of x plus h equal to f of x plus h f dash x plus h square by 2 factorial f double dash x plus up to sound h raised to power n minus 1 by n minus 1 factorial f n minus 1 x and last time क्या लेके जमते हैं, h n upon n factorial f n x plus theta h. ठीक है? अब देखिए यहाँ पर. यहाँ पर अगर हमें, यह हमारे पास Taylor's theorem, Taylor's theorem कौनसी form में है? language's form में. ठीक है? when the language is formed. after remainder n. after remainder n का मतलब क्या है कि last term हमने n लेनी है. n तक जाना है? after remainder n. ओके? अगर यहाँ पर हम f x से और f n minus 1 तक, इन terms को sn put कर लेते हैं. sn. और last जो term है, this is, इसको मैंने ले लिया rn. ठीक है? यहाँ पर आप बताएंगे कि sn क्या है? where sn is the f x plus h into f dash x plus h square by 2 factorial f double dash x plus up to son n minus n तक की terms को हमने माल लिया है. है कि sn है, हमारे पास यह है, into f n minus 1x and rn क्या है? rn जो last term, h n upon n factorial upon f n x plus theta h. अब हमने कहा कि हमें चाहिए infinite Taylor series, infinite का मतलब हमारे पास जो यह term सही चलती रहने चाहिए. यहाँ पर देखेंगे, this is a finite series, क्योंकि last term हमें पता है, इसकी after remainder n निकाल रखा है. तो infinite कब आएगी? अगर मैं n को infinity put कर देती हूँ. understand? n को अगर infinity रखते हैं, that means number of terms are infinite and यहाँ पर अगर आप n को infinity रखेंगे तो rn हमारा 0 हाना ची. if rn, यहाँ कि last term अगर 0 को tend करें, rn tends to 0 as n tends to infinity, then we get infinite Taylor series. और इसको आप कैसे लिखोगे? f of x plus h equal to, हमने क्या कहा है यहाँ पर? कि अगर मैं n को infinity लेती हूँ, तो last term हमारी 0 है, यहाँ कि जो n में terms हैं, वो सारी हमारी 0 हो जाएंगे. ओके, तो हमारी पास यहाँ पर आ जाएगी, infinite Taylor series. क्या बनेगे वही? f of x plus h equal to f of x plus h into f dash x plus h square by 2 factorial f double dash x plus h cube by 3 factorial f triple dash x plus up to 7. dash dash लगा के छोड़ देंगे, और यहाँ जाएगी, infinite Taylor series. बहुत ही easy question है, 3.2 के. पहले में example करेंगे, क्योंकि सारे example most important है, उसके बाद exercise start करते हैं. first example देखे, expand a raise to power x and e raise to power x in the powers of x by Macleurian's theorem. अब हमने पढ़ा था कि Taylor expansion हमारी क्या होती है, Taylor infinite series. f of a plus h ले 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 जी आप, x plus h में लिख सकते हैं, a plus h में लिख सकते हैं. this is f of a plus h into f dash a plus h square by 2 factorial f double dash a plus h cube by 3 factorial f triple dash a plus up to 100. यह infinite Taylor series है, इसी से आप Macleurian निकाल सकते हो, क्या करते हैं हम यहापे, a को यहापे 0 पूट करते हैं, a dash को x पूट करते हैं. तो यह हमारी x में आ जाएगी, in power of x बोलागा है ना, तो x की power में आ जाएगी. then left hand side क्या बनेगी? f of x, क्योंकि a को हमने 0 पूट किया, h को हमने x रखा है आपने. f of x equal to, f of 0, plus h, sorry, h के place भी हम रखेंगे, x, x, f dash 0, plus x square by 2 factorial, f double dash 0, plus x cube by 3 factorial, f triple dash 0, plus up to 6. यह आपके बास आगी, maclorian theorem, infinite maclorian theorem, अब आपको क्या करना है? expand करना है, a raise to power x, and e raise to power x को. f x ले लिजिए आपे, let f x equal to a raise to power x, अब आपको series में पूट करना है, value क्या क्या चाहिए? f of 0, f dash 0, f double dash 0, and triple dash 0, that up to 6. means, आपको सबसे पहले, f x का derivative निकालना पड़ेगा, फिर उसमे x के place पे 0 पूट करना पड़ेगा, तभी आपके बास derivatives at x equal to 0 आएंगे. f dash x निकालिए, a raise to power x into log of a, f double dash x निकालिए, a raise to power x log of a square. triple dash x is, a raise to power x log of a cube. अब यहां पर हमें क्या करना है, x को 0 पूट करते हैं, हर प्लेस पे x को 0 पूट करते हैं, put x equal to 0, then we get f of 0, f of 0 x के प्लेस से मैंने 0 रखा हैं यहां पर, a raise to power 0 is 1. same to same, यहां पर हम f dash 0 निकालेंगे, f dash 0, a raise to power 0 is 1, यहां पर बच जाएगा log of a, f double dash 0 कीजिए, double dash 0, a raise to power 0, this is log of a square. and triple तक निकाल सकते हैं, okay, यहां पर बोला गया नहीं है कि कितने power तक आपको निकालना है, ठीक है, तो आप 3 तक निकाल दीजिए, a raise to power x, यह 1 हो जाएगा, और log of a, q, a raise to power 0, हर जगा पर 1 बन जाएगा, और यहां आपके पास आजाएंगे, इनकी वैल्यू, इन सब को उठा के आपके हम रखते हैं, इन equations को first ले रेते हैं, put all these values in equation first, then we get f of x, f of x आपने क्या लिया है, a raise to power x, है ना, तो f of x is a a raise to power x equal to, f of 0 की value, f of 0 is a 1, plus x into f dash 0, ठीक है, x as it is, into f dash 0, log of a, plus x square by 2 factorial, f double dash 0 की value आजाएंगी, log of a square, plus up to some, triple ओर लिख दीजिये, क्योंकि triple की value हमने निगाल रखिये, f triple dash, तो यहां पर आजाएगा, x cube by 3 factorial, log of a cube, plus up to some, this is the expansion of a raise to power x, second आपको चाहिए, a raise to power x, यहां पर देखिए, हमें यहां पर e raise to power x चाहिए, तो हमें यहां पर क्या करते हैं, इस expansion जो हमारी a raise to power x निगली है, यहां पर आप a को e put कर दीजिये, put a equal to e, in this expansion, ओके, तो यहां से क्या आ जाएगा, e raise to power x, this equal to 1, plus x as it is, हमने a के प्लेस पर e put करना है, यहां पर आजाएगा, log of e, plus x square by 2 factorial as it is, log of e square, plus x cube by 3 factorial, log of e cube, plus up to some, log of e कितना होता है? 1, इसारे 1 हो जाएगे, e raise to power x क्या जाएगी, 1, plus x, plus x square by 2 factorial, plus x cube by 3 factorial, plus up to some, यही expansion होती है, e की, ठीक है? तो इस तरह से आप e raise to power x की हैं, यहां से direct निगल सकते हैं, पल देख रखें, find the expansion of sine inverse x in powers of x, ठीक है? यहां पर जितनी भी example है, सारे किसे ने किसी university में आई है, तो सारे के सारे important है, ठीक है? let f of x equal to sine inverse x, इसको आपको expansion, इसकी निगालनी है in power of x, that means आपको megalarian theorem से इसको expand करते हैं, यहां पर देखेंगे, first derivative निगाल ली हैं हमें, sine inverse x का होता है, 1 upon 1 plus x, sorry, 1 upon under root of 1 minus x square, ठीक है? f, इसको आप लिख सकते हो, 1 minus x square की power minus half, power को अगर मैं वहां पर लेके shift करती हूँ, तो minus की half हो जाएगी, ठीक है? इसको आप open कर दिए by binomial theorem से, binomial theorem से expand करते हैं, कोई सा form में apply करोगी? 1 minus x raised to power minus n, देखें, यहां पर भी minus है, यहां पर भी power हमारी minus में है, इसका formula होता है, 1 plus nx plus n into n minus 1 by 2 factorial x square plus n into n minus 1 n minus 2 divided by 3 factorial x cube plus up to 100, तो हम यह formula में हैं पर लगा देंगे और इसको हम expand कर लेंगे, ठीक है? तो इसको expand करेंगे, value क्या हैगी? 1 plus n into x, this is n, this is x, x square, okay? 1 by 2 into x square, ठीक है? next आएगी, 3 by 8, x raise to power 4, and next term है, 15 by 48, calculation आप कर लेंगे, x raise to power, यहां पर आप square करेंगे, यहां पर cube करेंगे, तो 6 आजाएगा, ठीक है? प्लस up to 100, यह मारे पास f dash की value निकाल ली हमने, ताकि यहां पर जो derivative है, फटा फट से निकल जाएगा, double dash कीजिए, with respect to x करेंगे, 1 का 0, आप 2 power आगे लेके आएगे, 2 से 2 cancel हो जाएगा, यहां पर x आजाएगा, प्लस 4 power है यहां पर, okay, 4 into x cube रह जाएगा, और 4 से 8 को cancel करतीजिए, इसका derivative आगा, 4 into x को भी आएगा, और 3 by 8, this is 3 by 2, 3 by 2 into x cube, next is 6, x raise to power 5, और 6 से 48 को cancel कीजिए, 15 by 48 into 6, यहां आजाएगा, 15 by 8, x 5, प्लस आपटो 6, ट्रिपल डेरिवेटिव करते हैं, ट्रिपल डेरिवेटिव करते हैं यहां पर, x का 1, प्लस 3, 3 is 9 by 2 into x square, प्लस 5 हम लेके आएगे यहां पर, 75 by 8, x 4, प्लस आपटो 6, ओके, अब करते हैं, यह हमारा ट्रिपल डेरिवेटिव था, यहां पर आजाएगा, 4th डेरिवेटिव, with respect to x, 1 का 0, 2 power, आप x square का करेंगे, 2x, 2 से 2 cancel हो जाएगा, 9x, प्लस, आप पाउर आगे लेके आएगे, x cube, 4 से आप 75, 8 को cancel की 75 by 2 रह जाएगा, x2 प्लस आपटो 6, 5th डेरिवेटिव करते हैं, 9 प्लस 75 into 3, 2, 2, 5 by x square, ठीक है, प्लस आपटो 6, 6th डेरिवेटिव पीजिए, 6 डेरिवेटिव करेंगे, तो यहां पर आजाएगा, 2 से 2 cancel हो जाएगा, 2, 2, 5, x, और जैसे आप 7th करते हैं, then, 6 term तक निकाल लेते हैं, 6 derivative तक, इतनी भी काफी है, अब इन्ही जो अपने derivative निकाल लें, यहां पर हम क्या करते हैं, x को 0 पुट करेंगे, क्यों हमें इसको expand करना है, by maclorean, यानि मैं यहां से f of 0 निकालते हूँ, x को 0 पुट करूँ, sin inverse 0 is 0, f dash 0 निकालते हैं, f dash 0, means मुझे यहां पर 0 पुट करना है, अब यहां पर कर लीजिए, 1 minus 0 is the 1, यहां जाएगा 1, ok, f dash x में, यह f dash x की ही value चल रही है, ok, यहां पर आजी है double dash में, f double dash 0, अब value find out किजी हां से, जैसे आप 0 रखते हैं, 0, 0, 0, हर term में x आएगा, तो complete term यहां पर सारी-सारी term 0 हो जाएगे, triple dash निकाल लिए, f triple dash 0, this equal to x को 0 रखेंगे, 0, 0, up to some, आगे की term भी x में आएगी, तो यहां पर remaining factor is a 1, next, 6 derivative, sorry, 4th, f fourth derivative, यहां पर आप x को 0 रखेंगे, फिर complete 0, 5th derivative में, देखें, यहां पर 5th में 9 रह जाएगा, यह 0 हो जाएगा, आगे की सारी term 0, यहां पर आजाएगा, 9, और 6th में, फिर से आपके पास 0, ठीक है, 6 तक निकाल लेते हैं, काफी इतने, अब मेकलोरेन धर्म अप्लाई कीजिए, f of x equal to, क्या होता है, f of 0, plus x into f dash 0, plus x square by 2 factorial, f double dash 0, x cube by 3 factorial, f triple dash 0, हमने 6 तक निकाली है, आप 6 तक लिकिजिए हापे, 4 by 4 factorial, f4 derivative, plus 5 by 5 factorial, f5, and last is, और इसके आगे हम अप्लाई कर देंगे, dash up to 6, then यहाँ value put करते हैं, fx क्या हमारे पास, sin inverse x, sin inverse x, this is fx equal to, f of 0 की value रखिये, f of 0 is 0, plus x into f dash 0, f dash 0 is a 1, plus x square by 2 factorial, f double dash 0 की value हमने यहापे, 0 निकाल रखिये, into 0, plus x cube by 3 factorial, into 1, this is 1, and 4th फिर से 0 आ रहे है, x4 by 4 factorial, f4 0 की value है, 0, plus x5 by 5 factorial, f triple 5 की value है, 9, यहाँ पे value put करेंगे, 9, और 6th हमारे फिर से 0 आ रहे है, x6 by 6 factorial, this is 0, plus up to 100, यहाँ पे छोड़ देंगे, अब इसको solve कर लेना, जैसे कि 0 हट जाएगे यहाँ से, x आ जाएगा, second is 0, third आ जाएगा, x cube by 3 factorial, 3 factorial को आप क्या लिख सकते हो, 3 into 2 into 1, x4 यह फिर से 0 आ गया, इसको solve कर लेते हैं, plus 9 into 9, अब आपन में लिखेंगे, 5 into 4 into 3 into 2 into 1, okay, x5 plus up to 100, यहाँ cancel करेंगे यहाँ से, 3 आ जाएगा, ठेक है, and 9 नीथ हैं यहाँ पे, ठेक है, यहाँ आप लिख सकते हैं, x plus 1 upon 2 into 1, x cube by 3 plus 3 into 1, 3 को आप लिख सकते हो, 3 into 1, and upon में लिख सकते हो, 4 into 2, this is 4 into 2, x5 by 5 plus up to 100, this is your answer, expand e raise to power ax cos bx, as infinite in ascending power of x by Maclaurian theorem, Maclaurian theorem से आपको इसको expand करना है, यह question हम लास्ट वीडियो में कर चुके है, कि e raise to power ax cos bx को हमने Maclaurian theorem से कैसे expand किया था, तो यहां पर मैं इसके direct result लिख है, इसको आप पिछे वाली इसमें वीडियो में देख लेना, अगर किसी बच्चे ने नहीं किया है, तो, अभी next question क्या गयता है, and deduce e raise to power a into cos alpha, cos x into sin alpha, यह आप इसकी जो expansion open कीजिए, और वो क्या आनी चाहिए, 1 plus x cos alpha plus x square 2 factorial cos 2 alpha plus x cube by 3 factorial cos 3 alpha plus up to 100, यह आपको प्रूव करना है, तो लास्ट जो लेक्चर में हमने करवाया था, कि McLaren थरूम से अगर हम इसको expansion open करते हो, तो हमेरे पस यह आती expansion, ठीक है, इसकी expansion आजेगी, अब देखिए, आपको क्या चाहिए, e raise to power a into cos alpha, ओके, और यहाँ पर आपको क्या चाहिए, cos bx है, यहाँ पर है x into sin alpha, ज्यान से देखना है आपके, e raise to power x तो नहीं है इसमें, x है यहाँ पर, यहाँ पर x रहेगा, ओके, e raise to power x cos alpha, इसको आप इससे compare केजिए, x and x, x का multiple क्या है, यहाँ पर a और यहाँ पर cos alpha, तो हम इसी expansion में put कर लेंगे, put a equal to cos alpha, and b को क्या रखेंगे, cos का multiple यहाँ पर b को sin alpha रखेंगे, and इसमें put कर दीजिए, यह equation first ले लेते, put in first, क्या result आएगा भी, e raise to power, a के place पर मैंने रखा cos alpha, cos alpha into x into cos of b, b is sin alpha, x into sin alpha लिख सकते, this equal to 1 plus x into a को रखा हमने cos alpha, x into cos alpha, plus x square by 2 factorial, a square को रखेंगे, a is cos alpha, cos square alpha minus b को रखेंगे, sin alpha, sin square alpha, plus x cube by 3 factorial, into a को रखेंगे, a की value है, cos alpha, into a square, a square is here, जो last lecture में हमने किया था, वो हमने x square तक expand किया था, तो आप एक third derivative निकाल गए, वहाँ पर x को 0 पुट करके, यह term निकाल लेना, ठीक है, cos alpha, यहाँ पर यहाँ आजएगा, cos square alpha, minus 3 into sin square alpha, plus up to 7, अब यहाँ पर देखते हमें चाहिए, cos 2 alpha, तो cos square minus sin square alpha होता है, cos 2 alpha, यह मिल जाएगा हमें, cos, 2 alpha इसके पुट कर देंगे, यहाँ पर हमें cos 3 alpha चाहिए, cos 3 alpha का formula क्या होता है, वो आप इसको change किजिए, देखें, cos 3 alpha क्या होता है, means 3 into theta, 4 cos cube x minus 3 cos x, ठीक है, आप यह formula से बनाएगे हैं, हमारे पास time है, cos alpha into cos square alpha minus sin square को आप यहाँ पर change कर लीजिए, किसमें, cos में, 3 into 1 minus cos square alpha, sin square alpha को मैंने लिखा, 1 minus cos square, ठीक है, open करते हैं इसको, cos alpha into cos square alpha minus 3 minus, यह plus हो जाएगा, plus 3 cos square alpha, this is cos alpha into cos, 3 and 1 is a 4, cos square alpha minus 3, multiply कर लेते हैं, 4 cos cube alpha minus 3 cos alpha, और यह कितना होता है, cos 3 alpha, तो हम इसको solve करके, इस term को आप लिख सकते हो, यहाँ पर, cos 3 alpha, यह complete term solve की हमने, और इसके place में लिख देंगे, cos 3 alpha, इस तरह से आपको solve करने हैं, ठीक है, तो एक कोशन आपके बास, example number 3, example 4 is, expand sin x in power of x, and hence find sin 80 of 4 decimal places, तो fx दे रखा हैं आपके बास, sin x, इसको आपको expand करना है, that means आप derivative निकाल लिए, cos x, double derivative is, minus sin x, triple derivative, minus cos x, and fourth derivative is minus, plus हो जाएगा, sin x, and fifth cos x, ठीक है, देखते हैं कहां दख करते हैं, फिर हम करते हैं, x को 0 put करते हैं, f of 0 is, sin 0 is 0, f dash 0, cos 0, यहाँ पर रखेंगे, cos 0 is 1, f double dash 0 निकाल लिए, minus sin 0, 0, triple dash 0 निकाल लिए, minus 1, fourth, at x equal to 0, 0, and fifth is at x equal to 0, is 1, by McLaurian theorem, f x equal to, f of 0, plus x into f dash 0, x square by 2 factorial, f double dash 0, plus cube by 3 factorial, triple dash 0, ऐसे ही, fourth पर लिख लिएंगे, और fifth and, fifth तक निकाला है, हमने यहाँ पर, fourth, and this is fifth, plus up to sum, values put कर दीजिए, f x is a sin x, f of 0, value रखेंगे, 0, यह cancel, x into f dash 0 is a 1, plus x square by 2 factorial, f double dash 0 है, यह 0 हो जाएगा, फिर आती है, cube की बारे, cube is a minus 1, यहाँ पर value रखेंगे, minus 1, तो यह आजाएगा, मारे पास, minus x cube by 3 factorial, fourth पर फिर से 0 आ रहा है, fourth पर 0 हो गया, and fifth पर 1 value दे रहा है, plus x5 by 5 factorial, and next क्या आजाएगी, next अगर आप दो derivative और निकालते है, 6th and 7th, यह आजाएगा, x7 by 7 factorial, plus up to sum, ठीक है, हमें यहाँ पर 4 decimal तक निकालना है, then fifth तक में निकल जागा, शायद आपका, यहाँ तक आप इसको expansion को open कर लीजिए, next expansion मिल गई हमें, हमें चाहिए sign 18, x को आप 18 degree put कर दीजिए, अब हमारे पास degree में इसको radial में change करते हैं, 18 into 1 degree is equal to pi by 180, radian में change करना है, तो हम multiply करते हैं, pi by 180 से, और यह आजाएगा 10, this is pi by 10, ठीक है, solve करते हैं इसको, value put करते हैं, हमें, sign x को रखना है 18 degree, 18 means, चाहिए तो आप 18 degree रखेंगे, या फिर आप इसको लिख सकते हो, sin of pi by 10, ठीक है, 18 degree की value हमने यहाँ पे solve कर लिया है, pi by 10 आ रही है, यहाँ पे एक तो जाएगे, x के place पे रखेंगे हम, pi by 10, this is pi by 10, minus pi by pi raised to power 5, ओके, यहाँ पे आज जाएगा 5 factorial, into 10, एक सकेंड, 1 by 5 factorial, और x5 के place, sorry, x cube पे रखेंगे ना पहले, तो pi by 10 cube, plus x5, 1 by 5 factorial, यह cube के लिए term थी, और pi by 10 raised to power 5, आप टू सॉल, बस यहाँ तक है निकाले जी, 4 decimal आई जाएगा, and pi की value रखेंगे हाँ पे, और इसको solve करना है आप पो, ठीक है, pi की value क्या लेगे चलेंगे, 3.14, ठीक है, pi को रखेंगे आप यहाँ पे, 3.14, जैसे आप value रखते हो, pi की, तो sin 18 degree की value आजाएगी, यहाँ पे रखेंगे, 3.14 divided by 10, minus 1 by 3 factorial, is 6, 3 factorial value 6 होती है, और यहाँ पे आजाएगा, 3.14 by 10 cube, plus 1 by 5, into 4, into 3, into 2, into 1, okay, यहाँ आप solve करेंगे इसको, 6, 24, 120, ठीक है, यहाँ पे आजाएगा, 3.14 by 10, place to power 5, up to solve, इसका solve कर लिजी, this is the, आपे decimal, एप लेजाएगा, यहाँ पे आजाएगा, 0.314 minus 1 by 6, 0.314, q, plus 1 by 120, यहाँ पे आजाएगा, 0.314 raised to power 5, अब इसको solve करेंगे, और 5 decimal तक निकल जाएगा, अगर ऐसे आपके पास, cos में पुछा जाता है, तो सबसे पहले आप cos की expansion निकालेंगे, इसी तरह से, और वहाँ पे भी x को 18 degree, याने कि πाई में, आपको change, radian में change करना पड़ेगा, तकि यहाँ राइट-hand side पे πाई की value रख सके, 3.14, और इसको sin numerical value बना सकते हैं, example 5 देखे, expand 10x by McLaurian theorem, as far as x raised to power 5, यहाँ पे आपने आपको बोल दिया गया है, कि x raised power 5 तक आपको expand करना है, तो सबसे पहले आप fx लेके चलेंगे 10x, fx को हम क्या लेते हैं, y भी लेते हैं, okay, y1 is a first derivative, this is a secant square x, इसको आप लिखेंगे 1 plus 10 square x, this is 1 plus y square, y2 निकालते हैं, y2 is a second derivative, second derivative करिए इसका, 1 का derivative हो जाएगा 0, y square is 2 into y, into y का हो जाएगा first derivative y1, okay, and next derivative करते हैं, y का हो जाएगा y3, this is equal to 2 into, यहाँ पे आपको u into v apply करना पड़ेगा, y into y1 का y2 plus y is, इसका y1 और यह आज़टीज, that means y1 square, y4 करते हैं, 2 into y into, यहाँ पे फिर से आपको u into v apply करना पड़ेगा, y into y3 plus y1 into y2, और यहाँ पे करेंगे 2 into y1 into y2, this is first and second time, यहाँ जाएगा, 2 into y into y3 plus 2 रिक 3, y1, y2, ठीक है, next करते हैं y5, 2 into y into y4 plus y1 into y3, यहाँ ज़टीज हुज़ेगा, 3 into y1, y3 plus 3 into y2 square, इसका y2 और यह as it is y2 square, ठीक है, अब हम देखते हैं कि कितने terms तक निगलता है, यहाँ पे max को 0 रखेंगे, रखिए यहाँ पे, सबसे पहले आप निकालिए y of 0 की value, y of 0 means y की में आपको x को 0 पुट करना है, means tangent 0 is 0, y1 0 पे निकालते हैं, यहाँ ज़एगा 1 plus y of 0, इसका square चल रहा है, और y square की value, यहनी कि y of 0 की value रखते हैं, यहाँ ज़एगा 1 plus 0 is 1, y2 0, इसकी value निकालते हैं y2 की at 0 पे, 2 into y of 0 into y1 of 0, y of 0 की value is 0, 2 into 0 into 1, multiply में यह सारे 0 आजाएगा, ठीक है, y3 निकालते हैं, y3 की value at x equal to 0, यह y3 है हमारा, यहाँ पे देखें 2 into y of 0, y2 at x equal to 0 plus y1 square at x equal to 0, 2 into y of 0 की value, यहाँ से 0, तो यह complete term 0 होजाएगी, और y1 square, y1 की value हमने 1 निकाली है, तो 1 square is a 1, यहाँ जाएगा 1, complete solution, यहाँ जाएगा 2, y4 at x equal to 0 निकाली है, यह y4 की value है, तो y of 0, 0, complete 0, y1 की value यहाँ पे देखते हैं, 1, और y2 की value, फिर से 0, तो पूरी term हमारी हाँ पे 0 आजाएगी, तो y4 की value आजएगी, 0, and y5, हमें x5 तक निकाल ले, x, x square, cube हो जाएगा, अब देखें आपे, यह term 0, because y of 0, 0 आ रहे है, उसके बाद square 0 आ रहे है, इसकी value हमाएं मिलेगी, यह term 0 हो जाएगी, चलो देखते हैं, y1 और y3, इसको आप add कर लीजिए, यह हो जाएगा 4 time y1 और y3, ओके, यह term 0 बनेगी, क्योंकि y of 0 हमारा 0 दे रख़ा है, और यह 0 बनेगी, क्योंकि y square, sorry, y2 is also 0, अब इसको solve करते हैं, 2 हमारे पास common है, into 4, into y1 of 0, y1 of 0 is a 1, into y3, y3 की value हमने निकाली है 2, यह आ जाएगा, 2 into 4, 4 for 16, ठीक है, y5 की value मिल गए हमें यह से, अब इन सारी values को आप expansion में पुट केजिए, expansion क्या होती है मारे पास, f of x equal to, Megalorian apply करेंगी हाँ पर, f, सब से, मैं direct put कर रहीं हूँ, f of 0, f of 0 means y of 0, आप इसमें confuse मत लोजाना, f of 0 लिखो है, फिर y of 0 लिखो, बात वही है, f of x equal to y होता है, तो यहाँ पर आजाएगा, first term तो हमारी 0 हो जाएगी, this, चलो में लिखी देते हैं यहाँ पर, y of f of 0, plus x into f dash 0, plus x square by 2 factorial, f double dash 0, x cube by 3 factorial, f triple dash 0, plus x 4 by 4 factorial, f fourth derivative, और फिर आता है, fifth derivative, f of 0 की value, means y of 0, यह हमारी 0 है, फिर आता है, x into f dash 0, f dash 0, y1, one value है, x आ गया, x square फिर से 0, क्योंकि यहाँ पर f double dash 0 रखेंगे हैं, 0 आ रहा है, triple dash की value 2 आ रही है, तो यह आ जाएगा, triple में आप लेके चलेंगे, x cube by 3 factorial हमारे पास है, और f triple dash याने की y 3 की value रखेंगे हम 2, यहाँ पर लिख देती हूँ में 2, ठीक है, plus, fourth फिर से 0, fourth derivative, fifth derivative में रखते हैं, x 5 by 5 factorial, into 16, plus up to 6, हमें x raise to power 5 तक चाहिए था, वहाँ तक हमने value निकाल ली, ठीक है, आगे पूछा जाता है, तो हम इसके और भी derivative करते जाते हैं, अब हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए, tangent 46 degree, 30 minute, यह value चाहिए, means आपको यहाँ पर x को put करना पड़ेगा, 46 degree, 30 minute, then complete को आप degree में change कीजिए, इसको आप लिखोगे, 46 degree, minute को क्या लिखते हैं, degree में change करेंगे तो, 60 से divide करते हैं, एक degree में 60 minute होते हैं, और minute को degree में change करोगे तो, divide करेंगे 60 से, cancel out, 1 by 2, that means, 46 plus half degree, 46 into 2, plus 1, 93, हाँ जी, by 2 degree आजाएगा, इसको आप radian में change कीजिए, 93 by 2 into pi by 180, इसको solve करेंगे, ओके, और pi की value आप put करेंगे, 3.14, जैसे हमने sign वाले question में किया था, as it is y करना है, x को आप 3.14 में change करके, यान ही हमाने decimal में value आ जाएगी, और इसको आप x के place पे put करना, और solve करना, यहाँ से आ जाएगा, tangent of 46 into 30 minutes, चलिए आज के lecture में हम इतना ही cover करते है, next question मैंने लिखा था, इसको मैं next video में cover करवाऊंगी, क्योंकि याप बहुत lengthy exercise है, एक lecture में cover भी नहीं कर पाएंगे, और starting के 10 questions का link में PDF बनागे, आपको link share कर दूँग, आप वहाँ से check कर लेना, अगर किसी के problem आती है, जो बच्चे कल के कल कर लेते हैं, वो मुझे बता सकते हैं, कमेंट करके कि हमें इस question में problem है, जैसे ही मैं इसका next lecture बनाती हूँ, आप यह आपको solve कर वादूँगी, ठीक है, तब तब आप इसको try किजिए, and thank you for watching my video.